आइए एक एनिजारू रियक्शन्स के बारे में जानते हैं एलिफेटिक और एरोमेटिक एल्डी हाइड्स जिनके पास अल्फा हैड्रूजन नहीं होता है वो स्ट्रॉंग एल्कली जैसे एने वेच इसके प्रिजेंस में सेल्फ ऑक्सिडेशन और रिडेक्शन रियक्शन देते हैं और इनके सेल्फ ऑक्सिडेशन और रिडेक्शन रियक्शन से एक एल्कोहल बनता है और एक साल्ट बनता है कार्बाक्सलिक एसिड का यह जो reaction है यह काल आता है कैनी जारो reaction और example हम एक reaction ले सकते हैं formaldehyde का 2 hc ho यह 50% naOH के presence में room temperature पे room temperature पे किसमे convert होता है format आए hc o o minus और इसके साथ एक alcohol बनाता है cs3 OH यह जो formation है यह formation कालाता है कैनी जारो reaction यह है formaldehyde यह बना format आए और यह है methanol ठेक इसी तरह aromatic aldehyde के case में हम ले सकते हैं 2 AR CHO यह 50% naOH के presence में convert होता है AR COO minus plus CH2 OH इसरा अग्जाम्पल हम ले सकते हैं meta-chloro-benzol-dehyde CHO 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 Meta-chloro-benzol-dehyde CS2OH here खुरो बन्जुए तुरो बन्जुएट और ये बन्या ये देखें कनिजारो रियक्षिन किस मेकनिज्म को फॉलो करता है फर्स स्टेप अगर हम ले इसमें सबसे पहले जो होगा वो क्या होगा फॉर्मेशन होगा हैड्राकसाइड आइन का और हैड्राकसाइड आइन कैसे फॉर्म करेगा ये जो न न वेच सिस्टम में प्रिजेंट है ये आइनाइज होगा एन प्लस और ओएच माइनस में ये हाड्राकसाइड आइन बन गया है अब ये जो हाड्राकसाइड आइन है ये अटैक करेगा इस पे वो जो एल्डिहाइड हमने लिया हुआ है और अटैक करके क्या होगा कौन सा रियक्षन होगा नुक्लियोफिलिक एडिशन रियक्षन तो अब इसका ये हम ले सकते हैं अब होगा नुक्लियोफिलिक एडिशन आफ आफ आइड्राकसाइड आइन टू एल्डिहाइड और वो कैसे होगा तो यहां हम देख सकते हैं यह हमने एक एल्डिहाइड लिया और यह हैड्राकसाइड आटैक कर रहा है अब यहां देखें यह जो आटैक होगा यह किस पर डिपेंड करेगा यह और इलक्टो निगेटिव एटम है तो एक पर्मानेंट सिफ्ट होगा इलक्टोन का ऑक्सिजन पर तो यहां एक पॉजिटिव चार्ज जेनरेट होगा यह जो साइट है और यह जो पॉजिटिव चार्ज है यह अट्रैक करेगा नुकलिओ फिलिक एडिशन रियक्शन के लिए तो यह यहां आके अटैच हो जाएगा यह फ़र्स स्टेप में आपका सबसे पहले एक इंटर्मीरिट बना और वो इंटर्मीरिट क्या है यह अर सी नेगेटिव चार्ज ह तो यह बना इंटर्मीरिट ए सेकेंड स्टेप में फ़र्स स्टेप में जो इंटर्मीरिट बना यह इंटर्मीरिट सी वो माइनस हैच यह अब और जो प्रिजेंट उसमें अल्ली हाइड्स हैं उनके साथ रियाइट करेंगा और यह एक्षन कैसे होगा यहां हम देख सकते हैं कि यहां भी सेम वह प्रसीजर यह सिफ्टिंग होगी इधर की तरफ पाइब और यहां एक और यह जो हाइड्रोजन है वो अबस्टेक्ट किया जाएगा इसमें से और इन दोनों रियक्षन के करन यह जो सेकंड स्टेप में जो इंटर्मियर्स बनेंगे वो कौन से होंगे यह जो डबल बॉर्ण है यह शिफ्ट करेगा इधर यह हो गया है यह नेगेटिव यह जो इलेक्ट्रोन है यह शिफ्ट करेगा इधर यह बना दिये डबल बॉर्ण ह यह हाइड्रोजन एफ्ट्रेक्ट किया जा चुका है और इसके अलाबा बनेगा दूसरा इंटर्मियर्स यह जो इलेक्ट्रोन शिफ्ट हुआ है यह शिफ्टिंग ओ माइनस और यह जो एफ्ट्रेक्ट्ट हाइड्रोजन है यह यहां आके अटैच होगा अब यहां पर हाइड्राइट शिफ्ट से दो आपके इधर बन जाएंगे फॉर्मेट आयन माइनस एच प्लस यह बनेगा और यहां क्या होगा एडेशन होगा अच प्लस का यह क्या बनाएगा यह format N और alcohol form कर गए